नमस्कार, NBC 24 की इवनिंग बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए जानते हैं दिन भर की पांच बड़ी खबरें। बिहार में गरजे PM Modi, बोले विपक्षी नेता लोकसभा चुनाव लड़ने से डर रहे हैं, राज्यसभा की सीटें ढूंढ रहे हैं, तेजस्वी पर भी निशाना साधा। PM Modi से बोले सीएम नीतीश बीच में गायब हो गए थे, अब इधर उधर नहीं जाएंगे। सीएम नीतीश कुमार का बड़ा ऐलान, कहा वरिष्ठ नारायण सिंह को जल्द देंगे बड़ी जिम्मेदारी। पटना में महागठबंधन की जनविश्वास रैली में जुटेंगे 10 लाख कार्यकर्ता, 17 साल बजे 17 महीने होगा मुद्दा। सीएम नीतीश ने मुख्य सचिव आमिर सुबहानी को वीआरएस किया मंजूर, ब्रजेश मेहरोत्रा हो सकते हैं अगले मुख्य सचिव। अब आइए जानते हैं खबरें विस्तार से। पूरे 20 महीने बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बिहार के दौरे के तहत औरंगाबाद पहुंचे हैं। इस दौरान उन्होंने इक्कीस हजार करोड़ की परियोजनाओं का लोकार्पण और शुभारंभ किया है। साथ ही विपक्ष पर निशाना साधा है और कहा है कि अभी रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई है, स्वाभाविक है कि सबसे ज्यादा खुशी बिहार वासियों को हुई होगी। बिहार में डबल इंजन की सरकार अब विकास की रफ्तार पकड़ चुकी है। अब बिहार को लूटने का सपना देखने वालों के चेहरे पर हवाइयां उड़ रही है। परिवारवाद की राजनीति हाशिए पर जा रही है। अब कुछ लोग लोकसभा चुनाव लड़ना नहीं चाह रहे हैं, वहीं राज्यसभा की सीटें खोज रहे हैं। बिहार का विकास ही मोदी की गारंटी है। वहीं PM Modi ने तेजस्वी यादव का बिना नाम लिए उन पर निशाना साधा है। PM Modi ने कहा है कि पार्टी के जो उत्तराधिकारी हैं वो अपने माता-पिता के किए हुए कामों का जिक्र नहीं कर रहे हैं। बता दें कि PM Modi नीतीश कुमार के साथ एक ही हेलीकॉप्टर से गया से औरंगाबाद पहुंचे हैं। शनिवार को एक दिवसीय दौरे पर बिहार पहुंचे PM Modi का नीतीश कुमार ने स्वागत किया। 20 महीने के बाद PM Modi और नीतीश कुमार एक साथ मंच साझा किए हैं। औरंगाबाद में सभा को संबोधित करते हुए नीतीश कुमार ने कहा कि बीच में हम गायब हो गए थे, अब इधर उधर नहीं जाएंगे। ये सुनकर सीएम नीतीश ने ठहाका लगाने लगे और सीएम नीतीश ने आगे कहा कि मुझे खुशी है कि लाखों की संख्या में लोग यहाँ पहुंचे हैं। रेलवे पथ निर्माण, नमामि गंगे से जुड़ी परियोजनाओं का उद्घाटन, शिलान्यास पीएम के द्वारा किया जा रहा है। नीतीश कुमार ने कहा है कि आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मैं हमेशा एनडीए में रहूंगा। आगे उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार अनेक योजनाओं को चला रही है, तेजी से विकास हो रहा है, 400 सीट एनडीए जीतेगा, आपस में कोई विवाद नहीं रहेगा, मिलजुल कर काम करना है। पीएम से नीतीश कुमार ने कहा कि जो विकास होगा उसका श्रेय आपको देते रहेंगे। इस बार आप 400 सीट जीतेगा, खूब आगे बढ़िएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शनिवार को जदयू नेता वशिष्ठ नारायण सिंह के लेखों व भाषणों का संघर्ष लोकतंत्र के पहरुआ पुस्तक का लोकार्पण किया। इस दौरान उन्होंने वशिष्ठ नारायण सिंह को लेकर बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि बराबर इनसे हम मिलना आते हैं, ये कहते रहते हैं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इस पर हम इनके पास आकर बैठ जाते हैं और इनका देह पकड़ने लगते हैं, कहते हैं ठीक है ठीक है, तो ठीक रहने लगते हैं। अब तो एक जिम्मेदारी देने वाले हैं जो कुछ दिन में तय होने वाला है, परमानेंट और जिम्मेदारी देने वाले हैं, सरकारी काम देने वाले हैं। अभी इसकी घोषणा नहीं कर सकते हैं, लेकिन बाद में करेंगे और जल्द करेंगे।
बिहार की राजधानी पटना के गांधी मैदान में तीन मार्च को जनविश्वास महारैली का आयोजन किया गया है। इस रैली को लेकर महागठबंधन के सभी घटक दलों के द्वारा राजधानी पटना की सड़कों पर बैनर एवं पोस्टर से भर दिया गया है। राजधानी पटना की सभी प्रमुख सड़कों पर रैली को सफल बनाने की राजद का दावा है कि जनविश्वास महारैली अभूतपूर्व होगी। कल की रैली में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के अलावा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, वामपंथी दलों के सभी प्रमुख नेता एवं महागठबंधन के घटक दलों के सभी प्रमुख नेता इसमें शामिल होंगे। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी का मानना है कि गांधी मैदान में होने वाली रैली ऐसी अभूतपूर्व होगी जो पहले कभी नहीं हुई थी। मृत्युंजय तिवारी की माने तो कल की महारैली में दस लाख से ज्यादा लोग शामिल होंगे। आरजेडी का कहना है कि इस रैली के माध्यम से बिहार के लोगों को ये बताया जाएगा कि पिछले दस वर्षों में केंद्र की सरकार ने किस तरीके से बिहार के लोगों के साथ भेदभाव किया है। पिछले सत्रह वर्षों से नीतीश कुमार के नेतृत्व की बिहार में सरकार चल रही है, लेकिन नीतीश कुमार के सत्रह वर्षों के शासनकाल पर महागठबंधन सरकार का सत्रह महीना भारी पड़ गया है। ये पूरे बिहार की जनता जान चुकी है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मुख्य सचिव आमिर सुबहानी का वीआरएस को मंजूर किया है। सामान्य प्रशासन विभाग के आधिकारिक सूत्रों ने इसकी पुष्टि की है। आमिर सुबहानी 30 अप्रैल 2024 को अपने पद से रिटायर होने वाले थे, मगर दो महीने पहले ही उन्होंने वीआरएस ले लिया। हालांकि अब तक उनके वीआरएस के स्वीकार किए जाने को लेकर सामान्य प्रशासन विभाग ने कोई पत्र जारी नहीं किया है। दूसरी ओर आमिर सुबहानी के बाद वरिष्ठ आईएएस अधिकारी ब्रजेश मेहरोत्रा के राज्य का अगला मुख्य सचिव बनने की चर्चा है। हालांकि अभी तक नीतीश सरकार की ओर से कोई पुष्टि नहीं की गई है। बता दें कि मेहरोत्रा का रिटायरमेंट अगस्त 2024 में है। अगर नीतीश सरकार उन्हें मुख्य सचिव बनाती है तो उन्हें सेवा विस्तार यानी एक्सटेंशन दिया जा सकता है।